हेलो एंड welcome, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं Yt Manoj Kumar. Friends, आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे RBI की न्यू गाइडलाइन जो कि लागू होने वाला है अक्टूबर फर्स्ट वीक में। जी हाँ फ्रेंड्स, अब बिल्कुल सही सुन रहे हो। तो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे debit card और credit card यूज करने वाले जितने भी लोग हैं, जो भी debit card और credit card यूज कर रहे हैं, तो इनके लिए आज एक रात भरे बड़े खबरें सामने आ रहे हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, देर ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, यदि आप हमारी Yt Manoj Kumar की यूट्यूब चैनल में न्यू है, फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ओके कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स आपके लिए आपका भाई ऐसे ही न्यू तमाम काम के खबरें डेली बेसिस में लाता रहता है। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात करते हैं कि जो debit card credit card का न्यू नियम लागू होने वाला है 1 अक्टूबर से, वो आखिरकार क्या है। फ्रेंड्स देखिए, पहले हम बात करेंगे बेसिक से, उसके बाद एडवांस तक, जो ए टू जेड है वन एंड वन पॉइंट आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए सारे आज इस टॉपिक पर कवर करेंगे। पहले तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, हमारे देश में यदि मैं बात करूं आज के दिन में, because we are in 22 century, तो आज के दिन में फ्रेंड्स जितने भी सारे युवा है, यंग है, वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ को इजी करने के लिए debit card और credit card इस्तेमाल करते हैं। साथ ही साथ यदि मैं बात करूं, जितने भी सारे गवर्नमेंट और प्राइवेट बैंक है, वो डेली बेसिस में कहीं ना कहीं debit card और credit card की न्यू न्यू ऑफर लाते हैं। जैसे जैसे आप ई एम आई में कोई चीज़ लेना चाहते हो, ऑनलाइन शॉपिंग करना चाहते हो, तो बेसिकली जो प्राइवेट बैंक है उन बैंकों ने काफ़ी सारे न्यू न्यू ऑफर दे रखे हैं। सपोज आप आईफोन ले रहे हो तो आपके पास एच डी एफ सी का है तो वहाँ पर आपको फाइव परसेंट टेन परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, एस बी आई हो गया, इको हो गया, एफ एन बी हो गया, जो जितने भी सारे बैंक है कहीं ना कहीं वो डे बेसिस में न्यू न्यू ऑफर देते हैं, ताकि जो ग्राहक है, जो कस्टमर है, उनकी बैंकों की debit card और credit card इस्तेमाल करे। साथ ही साथ यहाँ पर बैंक भी ये कोशिश करता है उनका जो कस्टमर बेस है वो कहीं ना कहीं सही वे से स्ट्रांग और मजबूत हो, उस हिसाब से बैंकों को भी प्रॉफिट मिले। तो यहाँ पर यदि हम बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर न्यू सिस्टम लागू करने जा रहा है RBI. RBI के तहत यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, यहाँ पर एक tokenization सर्विस लागू करने वाला है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो what is tokenization service, इसमें क्या-क्या प्रोसीजर रहेगा, ये कैसे काम करेगा, उससे पहले तो हम बात करेंगे कि ये tokenization सर्विस आखिरकार RBI ने लॉन्च क्यों किया है, इसके पीछे क्या रीजन है। यदि फ्रेंड्स हम शुरू से बात करेंगे, यदि मैं बेसिक से आपको बताऊं तो फ्रेंड्स डेली बेसिस में कहीं ना कहीं यदि आप देखेंगे आपकी जो कार्ड डिटेल है वो कहीं ना कहीं मिसयूज हो रहा है, जो कि आपका कार्ड डिटेल कहीं ना कहीं जा रहा है, जो साइबर क्राइम है, जो फ्रस्टार है, जो ब्लैकमेलर है, उनके पास जा रहा है और आपके पास उस कार्ड की डिटेल के बिहाफ में आपके पास कॉल आता है। यदि आपके इसके बारे में जानकारी नहीं है तो कहीं ना कहीं जो आम आदमी है उनकी जालों में फंस जाते हैं और साथ ही साथ आपकी अकाउंट्स खाली होने का भी काफ़ी मात्रा में संभावना है।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स RBI ने ये गाइडलाइन इसीलिए जारी किया है कि आप कभी भी कोई भी ई कॉमर्स साइट में जब भी जाते हैं, कोई मर्चेंट साइट में, कोई थर्ड पार्टी साइट में आप जाते हैं, सपोज आप अमेजन में गए, फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट में जा रहे हैं या कोई भी थर्ड पार्टी वेबसाइट में विजिट कर रहे हैं कोई भी चीज़ को ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए, तो कहीं ना कहीं पहले फ्रेंड्स आपको वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है एट एट वन टाइम। वहाँ पर फ्रेंड्स आपकी debit card credit card की पूरी जानकारी थर्ड पार्टी लेता है। यदि मैं बात करूँ यहाँ पे आपकी नाम, आपकी एक्सपायरी डेट, डेबिट या credit card की एक्सपायरी डेट, वहाँ पर आपका सीवीवी नंबर आप देते हो। उसके बाद फ्रेंड्स ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए आपके पास ओटीपी आता है, वन टाइम पासवर्ड, उसको कंफर्म करने के बाद फ्रेंड्स फिर आपका ऑर्डर प्लेस होने का एक डेट आता है, जो भी है आपको मैसेज के द्वारा ये चीज़ें दिखाया जाता है। तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स यहाँ पर आपने बेनिफिट तो लिए, सर्विस का लाभ उठाने के लिए आप आपकी debit card और credit card की डिटेल कहीं ना कहीं सामने वाला को आपने इन्फॉर्मेशन पूरा दे दिए। तो यहाँ पर क्या होता है फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं ये आपकी जो जानकारी है वो आगे जाकर मिसयूज हो रहा है या नहीं हो रहा है आपको पता नहीं लगता है। तो इस सिचुएशन पे फ्रेंड्स RBI यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने न्यू पदक्षेप लिया है। आने वाले दिनों में ये tokenization system रहेगा, यानी कि फ्रेंड्स आप जो थर्ड पार्टी वेबसाइट में आपकी debit card credit card की डिटेल दे रहा है वो आगे जाकर इनक्रिप्टेड रहेगा और वो एक फाइल बन के डेटाबेस में सेव रहेगा और वो डिटेल थर्ड पार्टी मर्चेंट के पास सेव नहीं रहेगा। तो इस चीज़ को फॉलोअप किया जा रहा है और ये प्रोग्रेस करने के लिए RBI का जो है काम अंडर प्रोग्रेस में चल रहा है। तो इसमें क्या सिस्टम रहेगा फ्रेंड्स, tokenization सर्विस को लाभ लेने के लिए आपको पहले इस एक वन टाइम रजिस्ट्रेशन का उपयोग करना पड़ेगा, यानी कि उस सर्विस को लेने के लिए वन टाइम आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद फ्रेंड्स कभी भी आप ऑनलाइन जाके कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे उस सिचुएशन पे आपको बार बार आपकी debit card credit card की डिटेल अपलोड या डालना नहीं पड़ेगा, तो वो एट ए टाइम सेव रहेगा। उसके बाद आप कोई भी थर्ड पार्टी में जाकर आप आपकी ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। तो ये एक रीज़न है फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स यदि मैं बात करूँ हमारे देश में debit card और credit card की जो उपभोक्ता है वो डे बेसिस में बढ़ रहे हैं, तो इसके यूज करने का काफ़ी सारा फ़ायदे भी हमारे ग्राहकों को मिल रहा है। तो वही बात है फ्रेंड्स, तो इस चीज़ को RBI ने 1 अक्टूबर से लागू करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर और एक चीज़ है फ्रेंड्स, यदि आप इस टोकन सिस्टम का लाभ नहीं उठा रहे तो आप जितने बार भी ऑनलाइन शॉपिंग करेंगे तो उस सिचुएशन पे आपको कहीं ना कहीं सारे डिटेल देना पड़ेगा, तो इसमें आपका कुछ टाइम तो ज़ाया ज़रूर होगा फ्रेंड्स। यहाँ पर और एक अपडेट मैं आपको बता दूँ कि आखिरकार RBI ने ये फैसला क्यों लिया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि डे बेसिस में जो फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी बढ़ रहा है उसको कम करने के लिए RBI ने ये डिसीजन लिया है। यदि फ्रेंड्स आप एक credit card या debit card उपभोक्ता है, आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन कैसा था ज़रूर आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। ऐसे ही तमाम काम के खबरें के लिए फ्रेंड्स जरूर आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ओके कीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स जैसे ही न्यू फ्रेश ताज़े खबरें इस चैनल में अपडेट होगा तो सर्वप्रथम जो नोटिफिकेशन आपके पास जाए। तब तक के लिए friends keep watching Yt Manoj Kumar.